मार्केट के बने पास्ता नूडल्स तो आप हमेशा इंजॉय करते हैं। आज घर के बने आटे के नूडल्स को ट्राई करते हैं। हे गाइस, cook amazing में आप सभी का स्वागत है। आज cook amazing की किचन में आटे के नूडल्स बनेंगे, बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक कप जितना gutha hua आटा लिया है और इसमें जब आप गूँथे ना तो इसमें एक चम्मच ऑयल, साथ में थोड़ा सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें और इसकी लोइयाँ काट के जितनी भी लोइयाँ आपकी बन जाए उतनी लोइयाँ काटिए और इसको बेल लीजिए। इसको आपको देखना नहीं है, गोल बेलना है, चौकोर बेलना है, टेढ़ा मेढ़ा जैसा भी बिल जाए वैसा बेल लीजिए और बेल कर एक साथ ही रख लेना है आपको। इसको बेलने के लिए आपको थोड़ा सूखे आटे की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप लगाते जाइए और बेल कर पूड़ियाँ तैयार कर लीजिए। बहुत easy recipe है, हेल्दी भी है। आप इसको बना के कभी भी इंजॉय कर सकते हैं जब भी आपका मन करे। तो रोटियां बेलकर मैंने तैयार कर ली हैं। अब पानी को बॉईल करना है एक बड़े बर्तन में जिसमें आपकी ये रोटी अच्छे से आ जाए। और जैसे ही पानी बॉईल होने लगे आपको एक एक करके सारी रोटियां डालते जाना है और सेक कर निकालते जाना है। एक एक करके ही सेकना है। इसमें जैसे ये मैंने पलटा इसको तो ये फट गई, इससे कोई दिक्कत नहीं आती है। आपके नूडल्स जो हैं वो पतली रोटी होने की वजह से ये फट जाती है रोटी। नूडल्स लेकिन लंबे लंबे कट जाएंगे। तो सारी रोटियां इसी तरह से मैंने बॉईल करके रख ली हैं और अब इनके नूडल्स कट करेंगे। प्लेट में एक एक करके फैलाते जाएंगे, जैसे ही थोड़ा सा ठंडा हो जाए और नूडल्स कट कर लेंगे। आप पतले मोटे नूडल्स अपने अकॉर्डिंग कट कर सकते हैं। मैंने बहुत पतले नहीं कट किए हैं, थोड़े से चौड़े रखे हैं। और सारे नूडल्स इस तरह से कट करने के बाद इसमें एक चम्मच जितना ऑयल डाल के मिक्स कर देंगे, जिससे क्या है ये आपस में चिपकेंगे नहीं और अच्छे से ऐसे खिले खिले से रह जाएंगे। अब चलते हैं इनको बनाने के लिए। तो सब्जियां पकाने के लिए और इसको मिक्स करने के लिए एक बड़ी कढ़ाई लेनी है आपको। उसमें वन टेबल स्पून जितना ऑयल डालना है। जैसे ही ऑयल गर्म होता है इसमें आपको डालना है लंबा कटा हुआ ऑनियन। ऑनियन को आपको हाई फ्लेम पर पकाना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है आपको, बस इसका कच्चापन दूर होना चाहिए, हल्का सा रेडनेस आनी चाहिए, बस इतना पकाना है। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल ऑलमोस्ट पकने की कगार पे है, लगभग पकी गया है। तो अब हम और सब्जियां पकाएंगे, थोड़ा-थोड़ा और भी पकेगा। तो यहाँ पर मैंने कैरेट साथ में capsicum का यूज़ किया है और तो मैंने उनको भी डालने के बाद इसको अच्छे से दो मिनट स्टर किया है। उसके बाद मैं salt डालूंगी, टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको salt डालना है।
और salt डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है। अदरवाइज़ आप नहीं भी मिक्स करेंगे तब भी चलेगा। और इसमें आप जो भी मसाले ऐड करना चाहें वो डाल दीजिए। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा धनिया पाउडर और चिली पाउडर डाला है। डालने के बाद फटाफट से चलाना है इसको, क्योंकि मसाले बहुत जल्दी जल जाते हैं। और बस एक मिनट इसको चलाने के बाद इसमें सॉसेज ऐड कीजिए। थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं अगर आपकी सॉस बहुत थिक है तो। तो मैंने दो बड़े चम्मच जितना सॉस डाला, बहुत थिक थी सॉस तो मैंने थोड़ा सा पानी डाला। दो बड़े चम्मच ही पानी डालूँगी, एक एक करके थोड़ा थोड़ा करके। और दो बड़े चम्मच पानी डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स किया तो ये अच्छा सा मिक्स हो गया सॉस पूरी सब्जियों में। उसके बाद मैंने chilli sauce डाला। अगर आपके पास red chilli sauce हो वो भी डाल सकते हैं, जो भी सॉसेज हैं आपके पास अवेलेबल वो डाल दीजिए। वो डालने के बाद मैंने एक छोटा चम्मच जितना soya sauce डाला है और डालने के बाद इस, बस इसको मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद जो noodles आपने तैयार करके रखे हैं वो डाल देने हैं। noodles डालने के बाद इसको एक चम्मच से ही नहीं चलाना है, इसको दो चम्मच या दो किसी भी दो चीज़ों से चलाना है, इसलिए क्योंकि ये टूटे ना। अगर आप एक से ही चलाएंगे तो ये बहुत जल्दी टूट जाएंगे। अगर आप दो की हेल्प से, दोनों हाथ की हेल्प से चलाएंगे तो ये टूटते नहीं हैं। इसको आपको धीरे-धीरे दोनों हाथों की हेल्प से आपको चलाना है और चलाते हुए ही पकाना है आपको। जब सब्जियां पका रही थी तब मैं पत्ता गोभी डालना भूल गई थी, इसलिए मैंने बाद में पत्ता गोभी डाला है। लेकिन ये पत्ता गोभी मेरा ब्लांच किया हुआ है, इसलिए इसे पकने में टाइम नहीं लगेगा। अगर आपने पत्ता गोभी आप भूल गए हैं डालना या कोई भी सब्ज़ी डालना भूल गए हैं तो आप ब्लांच कर लीजिए और उसमें ऐड कर दीजिए। तो आप उसको पक मिक्स करके बस खाएंगे तब भी आपको अच्छा लगेगा। इसको बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पत्ता गोभी को डाल के अच्छे से noodles के साथ मिक्स किया है, टॉस किया है। उसके बाद इसमें धनिया डाल दी और noodles हमारे बिल्कुल बनकर तैयार हो गए हैं। इनको सर्व कर लेते हैं। किसी भी सॉस के साथ आप दीजिए, अदरवाइज़ आप सॉस भी मत डालिए, ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही हेल्दी से ye noodles बनकर तैयार हो गए हैं। आपको रेसिपी कैसी लगी है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर कीजिए। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।